नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे Geostationary OR Geosynchronous Satellite के बारे में। तो Geostationary OR Geosynchronous जो सैटेलाइट होता है वो होता क्या है, पहले इसकी डेफिनेशन हम देख लेते हैं। जो एक सैटेलाइट है जो कि अपीयर होता है एट ए फिक्स्ड पोजीशन, हमें वो ऐसा लगता है कि उसकी जो पोजीशन है फिक्स है। जब हम अर्थ से उसको देखते हैं वो एक डेफिनेट हाइट पर होता है ऑब्जर्वर से, तो जब हम उसको देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि वो फिक्स ही है, उसी पोजीशन पर ही है वो। तो उस तरह का जो सैटेलाइट है वो जियोस्टेशनरी सैटेलाइट होता है। अब हम जानते हैं अर्थ तो जो है अपने एक्सिस पर जो है रिवॉल्व कर रोटेट कर रही है और उसके अलावा जो है रिवॉल्व भी कर रही है। तो ये सैटेलाइट जो है किस तरह का होता है, तो मान लीजिए अर्थ है हमारी और यहाँ पे ये सैटेलाइट है। ये जो सैटेलाइट है अब यहाँ पे जियोस्टेशनरी या फिर जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट आप इसको बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब ये इस तरह से इस अर्थ के चारों तरफ रिवॉल्व करता है, ये सेम उसी डायरेक्शन में ही रिवॉल्व करेगा जिस डायरेक्शन के अंदर हमारी अर्थ जो है अपने एक्सिस पर रोटेट कर रही होगी। चलिए इसको ध्यान से समझते हैं। तो ये तो हमने जस्ट एक एग्जांपल लिया है, कोई डायरेक्शन जो है उसी डायरेक्शन में ये रिवॉल्व करेगा जिस डायरेक्शन में अर्थ अपने एक्सिस पर रोटेट कर रही है। यानी कि मान लीजिए इस तरह से ये एक्सिस है, अर्थ का एक्सिस है और जो है ये अर्थ है। अब ये जो है मान लीजिए इस डायरेक्शन में अगर रिवॉल्व कर रही है, रोटेट कर रही है इस एक्सिस के अबाउट, तो जो ये हमारा सैटेलाइट होगा ये भी इसी डायरेक्शन में इसके चारों तरफ जो है इस तरह से रिवॉल्व करेगा इसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में ये जो है रोटेट कर रही है अपने एक्सिस पर। तो उससे क्या होगा, और जिसकी एंगुलर स्पीड होगी बिल्कुल इसके सेम होगी जो कि अर्थ रोटेट कर रही है अपने एक्सिस पर। उससे क्या होगा, ये जो है एक ही पोजीशन पर रहेगा और हमें ऐसा लगेगा कि ये एक ही पोजीशन पर है, लेकिन ये क्या है इसकी एंगुलर स्पीड को मैच कर रहा है अर्थ की, तो इसीलिए ये हमें एक ही पोजीशन पर लगेगा। जब ये घूमेगी अर्थ तो ये भी उसके साथ साथ जो है घूमता रहेगा उसी स्पीड पर। अब हमें पता है जो अर्थ है चौबीस घंटे के अंदर जो है अपना एक चक्कर जो है पूरा करती है अपने एक्सिस के ऊपर। तो इसी तरह से इसका जो टाइम है वो भी जो है चौबीस घंटे का होना चाहिए, ताकि जो है इसकी जो है एंगुलर स्पीड को ये मैच कर सके, जो एंगुलर रोटेशन है उसको ये मैच कर सके। तो इस तरह से इसको आप जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट भी बोलते हैं। ये जियोसिंक्रोनस क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो एंगुलर स्पीड है वो सिंक्रोनाइज हो जाती है, दोनों की मैच हो जाती है एक तरह से। तो इस तरह से ये हमें एक फिक्स पोजीशन पर ही लगता है। इसी तरह से अगर आप इसकी हाइट निकालना चाहते हैं कि ये कितनी हाइट पर ये जो है होगा, तो इसके लिए जो है आपको ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा जो हम पहले निकाल चुके हैं। जो हाइट का है वो हमने क्या निकाला था, T square R square G divide by four pi square, ये निकाला था, और इसकी जो पावर थी वन बाई थ्री थी और माइनस are था। यहाँ पे आर क्या है, रेडियस ऑफ the earth है, जो रेडियस ऑफ the earth है ये चीज है।
तो हाइट आप निकाल लेंगे, इन सारी चीजों को पुट कर लेंगे आप। जो रेडियस जो है हमारी वो रहेगी six point four into ten raise to power six metre, ये वैल्यू हमने पहले भी डिस्कस की थी। उसके बाद जो हमारी जी है वो क्या होती है, nine point eight metre per second square, ये जी की वैल्यू होती है ग्रेविटी की। टाइम पीरियड कितना है, चौबीस घंटे का रहेगा। चौबीस घंटे यानी कि अगर आप इसको जो है चौबीस आवर को सेकंड्स में चेंज करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, twenty four into sixty into sixty, ये हमारा हो जाएगा। और इसी तरह से जब आप इन सारी चीजों को यहाँ पे पुट कर देंगे, पाई की value twenty two by seven put कर देंगे, तो सारी चीजों की वैल्यू आपने पुट कर दी, आर की वैल्यू पुट कर दी, तो हाइट जो आएगी आपके पास ये आ जाएगी छत्तीस हजार किलोमीटर, इतनी हाइट आती है। यानी कि ये इतनी हाइट पर होना चाहिए हमारा, छत्तीस हजार किलोमीटर की हाइट पर होना चाहिए, तभी जो है ये सैटेलाइट जो है इसकी एंगुलर स्पीड को मैच कर सकेगा छत्तीस हजार किलोमीटर की, जब ये हाइट पर होगा। इसी तरह से जो उसकी ऑर्बिटल स्पीड है वो भी आप निकाल सकते हैं, जो पीछे हमने फॉर्मूला यूज किया था जी एम बाय are, इससे आप निकाल सकते हैं ऑर्बिटल स्पीड जो है। तो इससे जो है जो वेलोसिटी है लगभग ये ऑर्बिटल जो आपकी स्पीड है ये लगभग आ जाती है three point one kilometre per second, ये आ जाती है three point one kilometre per second, ये ऑर्बिटल वेलोसिटी रहती है। यानी कि ये मूव करना चाहिए इस वेलोसिटी के साथ और इतनी हाइट पर होना चाहिए। तो दोनों चीजें हमारे पास आ जाती हैं। तो ये जो है हमारा सिंक्रोनस सैटेलाइट जो है, जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट जो है कहलाता है। तो इस तरह से उसी डायरेक्शन में ये मूव करेगा जिस डायरेक्शन में अर्थ अपने एक्सिस पर रोटेट कर रही है। ये जस्ट एक एग्जांपल हमने लिया है, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए इसके अंदर जो है इसको और कौन सा नाम दिया जाता है, इसको एक और नाम दिया जाता है, इसको हम बोलते हैं कम्युनिकेशन सैटेलाइट। तो दूसरा नाम इसको दिया जाता है वो दिया जाता है कम्युनिकेशन सैटेलाइट। अब इसको कम्युनिकेशन सैटेलाइट क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये क्या है, एक जगह पे जैसे कि अर्थ अपने एक्सिस पर रोटेट कर रही है तो एक जगह पे ये फिक्स रहता है, तो जो भी रिफ्लेक्शन है वेव्स की ये भेजता रहता है, क्योंकि एक ही जगह पे है अर्थ से अगर ऑब्जर्वर पे देखें तो ये जो है रिफ्लेक्शन का काम करता है और जो कम्युनिकेशन है वो करता रहता है। तो रिफ्लेक्टर का काम करता है, सुटेबल वेव को जो है मैसेज की तरह जो मैसेज है वो भेजता रहता है, तो इसलिए कम्युनिकेशन सैटेलाइट भी इनको बोलते हैं। जो फर्स्ट हमारा अगर हम बात करें टेलस्टार जो था, ये जो सैटेलाइट था फर्स्ट कम्युनिकेशन सैटेलाइट था जो यू एस ए के द्वारा लॉन्च किया गया था, तो ये यू एस ए ने लॉन्च किया था। और जो इंडिया के द्वारा लॉन्च किए गए हैं वो हमारे हैं इनसेट टू बी और टू सी। तो इनसेट टू बी और इनसेट टू सी ये हमारे कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, इनसेट टू बी और टू सी ये इंडिया के हैं। तो इस तरह से जो है Geostationary OR Geosynchronous Satellite को आप समझ सकते हैं। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। Thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।